भाइयों और बहनों, india गेट हो, लाल किला हो, देश की संसद हो, नॉर्थ ब्लॉक हो, साउथ ब्लॉक हो, इन सभी की भव्यता को बढ़ाया गया है। एक समय था जब लाल किले तक लोग पंद्रह अगस्त को या फिर बाहर से आने वाले अपने दोस्त मित्रों को घुमाने ही ले जाते थे। अब वहां नेताजी सुभाष चंद्र बोस को समर्पित क्रांति मंदिर म्यूजियम का भी निर्माण हुआ है। इसके साथ ही अब लाल किले में बहुत ही भव्य भारत पर्व, उसका भी आयोजन होता है। ये जो छब्बीस जनवरी को देश भर से खूबसूरत झांकियां निकलती है, यहां आती है दिल्ली में, और एक दिन के बाद पूरा हो जाता है। हमने बदल कर दिया, उसे कुछ दिन लोगों के लिए लाल किले में रखी जाती है और उसको पूरे दिल्ली के लोग आकर के एक भारत श्रेष्ठ भारत का संदेश और लोगों तक पहुंचता है। छोटे छोटे व्यापारियों का व्यापार भी चलता है। भाइयों और बहनों, पुरानी धरोहरों में नयापन लाने के साथ ही नई धरोहरों को भी विकसित किया जा रहा है। india गेट के पास ही भव्य नेशनल वॉर मेमोरियल बनाने का काम भी हमने किया। दोस्तों, यहां जो सरकार में उच्च पद पर बैठे हुए हैं, इन्होंने पुलिस के लिए कैसे अभद्र शब्दों का प्रयोग किया था, याद है ना? पुलिस के लिए कैसी भाषा का प्रयोग किया था, याद है ना? जिस पुलिस में ऐसे अभद्र शब्दों का प्रयोग करने वाले लोग नेतृत्व करने के लिए निकलते हैं, उनको यह पता नहीं है कि देश आजाद होने के बाद हम सामान्य नागरिकों की सेवा करने में, सुरक्षा करने में इस देश के तैंतीस हजार पुलिस के जवानों ने शहादत मोल ली है। तैंतीस हजार पुलिसों का ये बलिदान, उस पुलिस को यहां के नेता कैसी भाषा में बोलते थे, याद है ना? याद है ना?
भाइयों बहनों, एक तरफ वो संस्कार है, वो सोच है, दूसरी तरफ हमारे संस्कार है, हमारी सोच है। हमने दिल्ली में ही नेशनल पुलिस मेमोरियल का निर्माण करके गौरव से उनके इस इज्जत देने का काम किया है, उनके बलिदान को नमन किया है।